Hello friends, welcome to your YouTube channel Fintech. Fintech channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि आपसे कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कुछ अंडर वैल्यूड स्टॉक के बारे में बात करेंगे। बात करेंगे कि उनके बाइंग लेवल्स क्या बन के आ रहे हैं और अभी भी करंट मार्केट प्राइस में उनमें एक अच्छी बाइंग लेवल की अपॉर्चुनिटी बन रही है या नहीं, ये हम देखेंगे। दोस्तों, अगर बात की जाए इन्वेस्टमेंट की तो बहुत सारे स्टॉक ऐसे होते हैं जिनमें अलग-अलग तरीके का इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होता है। फॉर एग्जांपल की अगर बात की जाए तो हम अगर बात करें आई एक्स की, बात करें हम डिक्सन की, बात करें हम एफएल की, तो ये कुछ ऐसे स्टॉक हैं, या फिर टाटा एलेक्सी की बात की जाए, ये कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिनमें एसआईपी का इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड होता है। पॉलीकैब जैसे शेयर की अगर बात करें तो वहाँ आप कभी एक लॉन्ग डिप का वेट नहीं कर सकते हैं। उनमें एक थोड़ा सा डिप आता है फिर वो भागते हैं, एक हल्का सा डिप आता है फिर वो भागते हैं, तो वो एक तरीके के एसआईपी वाले स्टॉक होते हैं। तो ये हो गया एसआईपी वाला इन्वेस्टमेंट। एक होता है कि जब कोई एक फंडामेंटली शेयर में काफ़ी सारी नेगेटिव न्यूज़ आई हुई हो और उसमें जब गिरावट होती है तो वो एक इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट होता है। ऐसा मौका नहीं चूकना चाहिए क्योंकि एक कई सारी नेगेटिव न्यूज़ की वजह से वो अंडर प्रेशर तो रहता है, लेकिन जब एक अच्छी न्यूज़ आती है तो पूरा मार्केट उसको चीयर करता है। तो आज इस तरीके के हम कई सारे शेयर को देखेंगे जो अभी भी अंडर वैल्यूड है। निफ्टी काफ़ी भागा तो है लेकिन वो अभी भी एक अच्छी बाइंग लेवल पर अवेलेबल हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे सीडीएसएल की। आज का मेरा जो पहला पिक है वो सीडीएसएल है। सीडीएसएल क्यों मेरा पहला पिक है? क्योंकि ये जो शेयर है फंडामेंटली बहुत ही अच्छा है, बहुत ही करेक्टेड शेयर है। अगर इसमें रिसेंट न्यूज़ की बात की जाए तो जुलाई के महीने में ही इसमें न्यूज़ आई थी कि लगभग फोर करोड़ इसके पास Demat account है। जितने ज़्यादा Demat account होंगे उतने ही ज़्यादा इनकी डिपॉजिटरी चार्जेस बढ़ते जाएंगे, इनका रेवेन्यू बढ़ता जाएगा और इनका प्रॉफिट ग्रोथ होती जाएगी। और यही वजह है कि ये शेयर इतनी ज़्यादा रैली किया कि देखते देखते ये 600 से 1600 रुपये का ये जर्नी कर दिया था और इसी की वजह से इसको एएसएम की लिस्ट में डाल दिया गया था। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि ये जो ब्रैकेट बना हुआ है ये इसी एएसएम लिस्ट की देन है और यही एक निगेटिव न्यूज़ इसमें बनी हुई है जिसकी वजह से इसमें वॉल्यूम नहीं आ पा रहे हैं और इसकी जो रैली है उस पर एक स्टॉप लग चुका है। अगर इनके आप वॉल्यूम्स देखेंगे तो यहाँ आप देखेंगे एक अच्छे वॉल्यूम्स देखने को मिले हैं, लेकिन एएसएम के बाद यहाँ आप देखेंगे तो इसमें वॉल्यूम्स में बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिली है। आरएसआई की बात की जाए तो 61 है और अगर करंट लेवल की बात की जाए, कल ही इसने लगभग साढ़े चार परसेंट की रैली की थी। अभी भी मुझे ये प्राइस जो है अंडर वैल्यूड लगता है क्योंकि ये काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में मिल रहा है। 1600 का इसका लगभग हाई लगा था, 1580 यानी ऑलमोस्ट लगभग 1600 रुपये का इसका हाई गया था और अभी भी ये 1350 रुपये पर अवेलेबल है।
करंट प्राइस में भी अगर लॉन्ग टर्म का विज़न रखा जाए, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के बिहाफ से अगर बात की जाए तो मुझे करंट प्राइस भी बिल्कुल बुरा नहीं लग रहा है। इसमें एक अच्छा इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है और बहुत शानदार रिटर्न देखने को मिलेंगे। हो सकता है कि इसमें जब ये एस एम लिस्ट से बाहर आएगा, इसके रिजल्ट भी देखने बनते हैं, अच्छे रिजल्ट आएंगे, एस एम से बाहर आएगा तो वापस से एक अच्छे वॉल्यूम में इसमें ग्रोथ देखने को मिलेगी। चलिए, मेरा जो दूसरा पिक है वो है टाटा कंज्यूमर। एफएमसीजी सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है। अगर आपको फास्ट रिटर्न चाहिए, एक अच्छी ग्रोथ वाली कंपनी चाहिए, तो मुझे लगता है कि इसमें एक बेट लगाना बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें अभी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ पोटेंशियल देखा जा रहा है। अगर इसके आप चार्ट की पैटर्न की बात करें तो बहुत ही अच्छी रैली दी है, गजब के इसने रिटर्न बना के दिए हैं। विद इन अ ईयर देखा जाए तो बहुत ही शानदार इसका चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ इसने एक बहुत ही अच्छी रैली बना के अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। जब भी इसमें एक छोटा सा भी डिप दिखे तो वहाँ पर बाइंग की जा सकती है और ये जो डिप यहाँ पे मुझे देखने को मिल रहा है ये एक अच्छा डिप देखने को मिल रहा है, यहाँ पर एक अच्छा इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। बात करें अगर इसके सपोर्ट प्राइस की तो 800 का बहुत अच्छा सपोर्ट बनता आ रहा है। इसमें इसने दो तीन बार सपोर्ट लिया है। अगर इस प्राइस पर कभी मिलता है तो इसमें एक अच्छे अमाउंट में एक्यूमुलेशन किया जा सकता है। बात की जाए कि शेयर पर, शेयर प्राइस में गिरावट क्यों हुई है, तो ये गिरावट इसी रीजन से हुई है क्योंकि इनके जब Q1 के नंबर आए थे तो वो मार्केट के एस्टिमेट को बीट नहीं कर पाया था, इवन वो मार्केट के एस्टिमेट को मीट तक नहीं कर पाया था और यही रीज़न था कि फिर इनके शेयर प्राइस में एक अच्छी गिरावट देखने को मिली थी। उसके बाद से वापस में इसमें एक अच्छा जंप देखने को मिला क्योंकि कंपनी में ग्रोथ अच्छा है, कंपनी ने अच्छे अच्छे इसने बहुत अच्छे डील किए हुए हैं। तो Q2 के पहले इसने एक अच्छी रैली तो दिखा दी है, लेकिन अब ये Q2 के रिजल्ट का वेट करना चाह रहे हैं क्योंकि इनके साथ कहीं फिर से वही ना हो कि Q1 की तरह इनके रिजल्ट आएँ और फिर वापस से इसमें एक पिटाई शुरू हो। तो एक हल्की सी ये जो है ये प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है Q2 के रिजल्ट के पहले। अगर इनके Q2 के नंबर आते हैं तो ये वापस से एक अच्छी रैली करेगा और 900 के भी लेवल को ये शायद ब्रेक करता हुआ दिखेगा। चलिए बात करते हैं तीसरे शेयर की, अल्काइल अमाइंस। आप यहाँ पे ये देख सकते हैं गजब की इसने रैली की है, गजब के इसने अपने रिटर्न्स बना के दिए हैं इन्वेस्टर्स को। इनफैक्ट यहाँ पे जो थोड़ी बहुत रैली थी वो एक स्प्लिट की न्यूज़ को लेकर के भी थी, जिसकी वजह से एक अच्छी रैली देखने को मिली है। अब बात करें कि यहाँ पे जो गिरावट हुई थी ये एक बैड न्यूज़ इसमें आई थी कि इंसाइडर के इसमें जो प्रमोटर्स थे उन्होंने अपनी कुछ होल्डिंग इसमें सेल ऑफ की थी, लेकिन इतनी भी ज़्यादा उन्होंने अपनी प्रमोटर होल्डिंग सेल ऑफ नहीं की थी, बहुत ही माइन्यूट सी थी, लगभग 59 पॉइंट समथिंग परसेंटेज की होल्डिंग अभी भी उनकी बनी हुई है। तो इस नेगेटिव न्यूज़ का एक अच्छा फ़ायदा यहाँ पे उठाना चाहिए जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं। बहुत अच्छी वैल्यू बाइंग यहाँ पे बनी है, कई बार इसने 3750 का अपना सपोर्ट लिया है। इवन इनका 4050 का भी एक अच्छा सपोर्ट देखने को मिल रहा है, जहाँ पर ये शेयर प्राइस अभी ट्रेड कर रहा है। आरएसआई की बात करें तो 54 है।
जब भी ऐसी कोई छोटी मोटी नेगेटिव न्यूज़ आती है तो ये एक बहुत अच्छा टाइम होता है इन्वेस्टमेंट करने का, क्योंकि अगर Q2 के इनके रिजल्ट आएंगे तो बहुत ही शानदार अगर रिजल्ट आए तो एक गजब की रैली इसमें देखने को मिलेगी। कंपनी की अगर आरओई और आरओसीई की बात की जाए तो दोनों लगभग 40 प्लस हैं, तो इस तरीके की कंपनियां बहुत कम होती हैं। केमिकल सेक्टर का एमाइंस के बिजनेस की अगर बात की जाए तो नंबर वन की कंपनी है अपने देश में ये। तो इस तरीके की कंपनी जो लॉन्ग रैली करने वाली हो, एक अच्छे आरओई और आरओसीई के वाली हो और बहुत अच्छे फंडामेंटल जिसके हों, तो ऐसी कंपनियां ज़रूर पोर्टफोलियो में होनी चाहिए। चलिए बात करते हैं कैम्स की। अगर मैं इसके रिस्क की बात करूं तो यहाँ पे ये अपने अभी भी एक अच्छे सपोर्ट प्राइस पर अवेलेबल है, कोई बुराई नहीं है। सौ पचास रुपये चलता है। अगर आप तीन हज़ार के वैल्यू का कोई स्टॉक ले रहे हैं तो उतना कुछ मैटर नहीं करता है। अगर इनके इसके बाद के सपोर्ट की बात करें तो हमें सत्ताईस सौ का एक दूसरा सपोर्ट मिलता है। तो अगर डाउन साइड की बात करें तो तीन सौ रुपये का है, लेकिन अगर इसके अप साइड की बात करें तो ये अपना हाई तो एटलीस्ट लगा ही सकता है जो कि चार हज़ार का है, यानी कि यहाँ से लगभग नाइन हंड्रेड रुपीज़। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो देखेंगे तो 300 के बदले 900 का है। रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा है, रिस्क बहुत कम है। ऐसी कंपनियों में ही आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जब उसमें एक अच्छी गिरावट बनी हुई हो। आरएसआई की बात करें तो इसका 40 का आरएसआई चल रहा है। और अब बात करें कि इसमें नेगेटिव न्यूज़ क्या बनी हुई है तो नेगेटिव न्यूज़ इनमें यही थी, आईपीओ के समय से इनमें जो भी इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्टमेंट किया था, जस्ट उनका जो लॉक इन पीरियड ओवर हुआ उसके बाद उन्होंने अपने शेयर्स को सेल ऑफ किया। देखिए, कोई भी शेयर प्राइस अगर बारह सौ रुपये से भाग जाएगा चार हज़ार रुपये तो उसमें थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग तो बनती है, वो भी उनकी तरफ से जो म्यूचुअल फंड हाउसेस हैं जैसे कि, या फिर कोई भी आ, जिन जिनको प्रॉफिट बुकिंग करनी होती है। फॉर एग्जांपल जैसे बात करें म्यूचुअल फंड हाउसेस की ही, तो उनको क्या है कि उनको पैसे भी इन्वेस्ट करने होते हैं और बहुत सारे उनके जो इन्वेस्टर होते हैं वो टाइम टाइम पर अपना फंड भी रिडीम करते रहते हैं, तो उन्हें लोगों को पैसे भी वापस करने होते हैं। तो वो बहुत लॉन्ग टाइम टाइम तक तो किसी में लंबा एक इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं, बीच बीच में उनको प्रॉफिट बुकिंग करनी होती है। और जब कोई शेयर ऐसे बारह सौ रुपये से चार हज़ार एक साल के अंदर भाग जाए तो ऐसे में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग तो बनती ही है, क्योंकि उनको कैश अपने हाथ में रखना होता है थोड़ा बहुत। म्यूचुअल फंड हाउसेस की अगर बात करें तो लगभग थर्टी फाइव परसेंट का कैश उनको अपने हाथ में रखना होता है। तो इस तरीके की जब प्रॉफिट बुकिंग आती है तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है हम जैसे रिटेल इन्वेस्टर के लिए। 40 का आरएसआई है, बहुत अच्छे प्राइस पर अभी भी अवेलेबल है। कंपनी की बात की जाए तो इसकी मोनोपोली है। मार्केट शेयर की बात की जाए तो इसके सेक्टर में सिर्फ दो ही कंपनी है, कैम्स और कार्वी, जिसमें से कैम्स का लगभग 70% का मार्केट कैप्चर है।
तो एक तरह से इसकी मोनोपोली है, दिग्गज है अपने फील्ड की, और इतने करेक्टेड प्राइस में कोई भी फंडामेंटली करेक्टेड शेयर मिले तो बहुत ही अच्छा मौका होता है उसमें इन्वेस्टमेंट करने का। Now the last but not the least, Muthoot Finance. Muthoot Finance NBFC sector की टॉप नॉच कंपनी है। बजाज फाइनेंस के बाद देखें तो अगर कोई शेयर मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है तो वो है मुथूट फाइनेंस। बहुत ही गजब का इनका बिजनेस है, गोल्ड लोन के बिजनेस में कंपनी काम करती है। एनपीए के इशू कभी बहुत ज़्यादा इस कंपनी में देखने को नहीं मिलेंगे जैसा कि बैंकिंग सेक्टर में देखने को मिलता है। अगर इसके चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो कंसोलिडेशन का पीरियड बहुत अच्छा होता है जहां पर इसमें बाइंग की जाती है। उसके बाद आप देखेंगे एक जंप आता है और फिर वापस एक कंसोलिडेशन अभी चल रहा है। अगर इसके यहाँ पे चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो ये वन, टू और ये थ्री, यहाँ पे ट्रिपल टॉप ये बनाया हुआ है। बिल्कुल मुझे लगता है अभी भी इसके Q2 के ही नंबर का इंतजार है। अगर ये शानदार नंबर देगा तो ये इस टॉप को तो ब्रेक करेगा ही, और ये 1640 का जो रेजिस्टेंस है उसको भी ये ब्रेक करता हुआ काफ़ी आगे निकलेगा। कंपनी बहुत अच्छी है, फंडामेंटली बहुत करेक्ट है, प्रमोटर होल्डिंग बहुत शानदार है, इसमें लगभग 73% की प्रमोटर होल्डिंग बनी हुई है। इस कंपनी को मैंने हाई ग्रोथ स्टॉक में भी कवर किया हुआ था, जिसमें मैंने तीन हाई ग्रोथ स्टॉक की बात की थी, वहाँ इसका भी नाम था। आरओसीई और आरओई की बात की जाए तो बहुत ही शानदार है, जितनी तारीफ करूँ इस कंपनी की उतनी ही कम है, बहुत ही गजब की कंपनी है ये। अब बात करें इनके सपोर्ट प्राइस की तो मैंने कई बार इसको 1450 में कवर किया है, कई बार ये कई बार 1450 में आया भी है। इवन मैंने खुद इसमें 1450 में कई बार पोजीशन बनाया है, दो तीन बार तो मुझे मौका दिया ही दिया है इसने पोजीशन बनाने का। फिलहाल ये 1519 के प्राइस पर ट्रेड कर रहा है, जो कि ये करंट मार्केट प्राइस पे लॉन्ग, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता है। अभी भी एक अच्छी वैल्यू बाइंग है। कभी ये नीचे आता है तो 1490 का इनका एक सपोर्ट बनता है, वहाँ पर आप इसमें इन्वेस्टमेंट वापस कर सकते हैं एवरेजिंग के लिए, और 1450 तो इनके अल्टीमेट सपोर्ट देखने को मिलते हैं। अभी रिसेंटली इसने अच्छी रैली की थी लगभग पाँच परसेंट छः परसेंट, लेकिन वही इनका एक रेजिस्टेंस आया था 1600 पे और वहाँ से ये वापस से रिटर्न होते हुए दिखा है। तो कंपनी के Q2 के नंबर आएंगे शायद, उसके बाद इसमें एक अच्छी रैली देखने को मिलेगी, क्योंकि ये कंसोलिडेशन पीरियड काफ़ी लंबा था और ब्रेकआउट अब शायद Q2 के रिजल्ट के बाद ही होगा। करंट मार्केट प्राइस में भी इसको बाई किया जा सकता है, बिल्कुल बुराई नहीं है, लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही शानदार शेयर है। तो I hope दोस्तों यहाँ तक जो भी मैंने आपके साथ शेयर किया है, अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो के साथ अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।